Chaliye Dosto Chalu Karte Hai Aaj Ki Bhi Auto News number 20। आज की सबसे पहली खबर आ रही है मारुति की तरफ से। तो मारुति की जो नई वाली बलेनो फेसलिफ्ट लॉन्च होने वाली है, इसकी Launch date को मारुति ने एक तरीके से कंफर्म ही कर दिया है और ऐसा पता चल रहा है कि बलेनो जो है ये 23 फरवरी को इंडिया के अंदर लॉन्च हो रही है। और इस बार की बलेनो के अंदर इन्होंने बहुत सारे चेंजेस किए हैं। ओवरऑल एक्सटीरियर और इंटीरियर में बहुत ज़्यादा अपग्रेड इस बार इन्होंने किया है। कुछ मेजर चीज़ें पता चली हैं, जहां पे ये पता चला है कि जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होता है वो हेड अप डिस्प्ले होने वाला है और इसके साथ ही साथ इसके अंदर जो टच स्क्रीन मतलब जो इंफोटेनमेंट सिस्टम होगा वो 9 इंच का एक स्मार्ट प्ले डिस्प्ले होने वाला है जो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होगा। और इसके अंदर सराउंडिंग साउंड सिस्टम का यूज़ इस बार मारुति करने वाला है। तो आप ये बोल सकते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इस बार की बलेनो के अंदर आपको देखने को मिलने वाली हैं। और दोस्तों अगली खबर आ रही स्कोडा की तरफ से। तो स्कोडा की जो स्लेविया है इसकी भी Launch date को स्कोडा ने कंफर्म कर दिया है। तो स्कोडा की जो स्लेविया है इसके अंदर दो वेरिएंट होने वाला है और दोनों वेरिएंट जो है वो अलग-अलग डेट को लॉन्च होने वाला है। जो 1 लीटर वाला वेरिएंट है वह 28 फरवरी को लॉन्च होने वाला है और जो 1.5 लीटर वाला वेरिएंट है वो 3 मार्च को लॉन्च होने वाला है। और लॉन्च से पहले इसकी प्राइस लीक हो गई है। अगर लीक प्राइस की माने तो इसकी जो प्राइस है वो 10 लाख से लेके 18 लाख तक होने वाली है। तो let's see actual में स्कोडा स्लेविया की प्राइस स्कोडा क्या रखने वाला है। बाकी जो इसकी बुकिंग है वो भी जिस दिन ये लॉन्च होगी, मतलब 1 लीटर वाला वेरिएंट जिस दिन लॉन्च होगा उस दिन से उसकी बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी और जो 1.5 लीटर वाला वेरिएंट है जिस दिन वो लॉन्च होगा उस दिन से उसकी बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी। और दोस्तों अगली खबर जो है वो काफ़ी बड़ी खबर है। यहाँ पे जो नितिन गडकरी जी हैं, जो हमारे रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये कंफर्म कर दिया है कि वो इंडिया के स्टैंडर्ड के हिसाब से, मतलब इंडिया का जो सेफ्टी स्टैंडर्ड होना चाहिए उसके हिसाब से एक रेटिंग सिस्टम बनाने वाले हैं जिसका नाम Bharat NCAP होने वाला है। अभी आपको पता है कि जितनी भी कार जो टेस्ट होती हैं उनको या तो ग्लोबल एनकैप में टेस्ट किया जाता है या तो जर्मन एनकैप के ऊपर टेस्ट किया जाता है, लेकिन अब खुद का इंडिया का अपना एनकैप होने वाला है, जो कि इंडिया में जो अभी सिचुएशन है, जिस तरीके की यहाँ रोड है, जिस तरीके की सेफ्टी यहाँ पे रिक्वायर है, उस हिसाब से यहाँ का रेटिंग सिस्टम बनाया जाएगा, जो कि काफ़ी जल्दी आने वाला है। और इसी के साथ साथ दोस्तों नितिन गडकरी जी ने ये बताया है वो और भी बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स को या सेफ्टी स्टैंडर्ड को इंट्रोड्यूस करने वाले हैं।
और दोस्तों अगली खबर आ रही केटीएम की तरफ से। तो अगर आप एक केटीएम लवर हैं तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खबर है। तो केटीएम की जो इलेक्ट्रिक बाइक है इसके ऊपर ऑलरेडी काम स्टार्ट हो चुका है। जो केटीएम की पेरेंट कंपनी है पीआरआर मोबिलिटी, उन्होंने ये कंफर्म कर दिया है, इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन के अंदर उन्होंने ये रिवील कर दिया है कि केटीएम की जो इलेक्ट्रिक बाइक है इसके ऊपर ऑलरेडी काम स्टार्ट हो चुका है। इसकी एक पिक्सलेटेड इमेज उन्होंने शेयर की है, जिसको कुछ रेंडर करने के बाद इसका जो लुक है वो कुछ स्ट्रीट फाइटर जो इनकी है उस तरीके का दिख रहा है, जो कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये जो केटीएम की इलेक्ट्रिक बाइक है ये इन इंडिया होने वाली है। और दोस्तों अगली खबर आ रही महिंद्रा की तरफ से। तो महिंद्रा ने एक टीजर शेयर किया है जिसमें इनकी आने वाली मतलब अपकमिंग थ्री इलेक्ट्रिक कार्स का लुक दिख रहा है, जो कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर टीजर देख सकते हैं। और महिंद्रा ने यह बताया है कि इस टीजर के अंदर जो भी कार्स दिख रही हैं इनकी जो और डिटेल है वो जुलाई के महीने में शेयर करने वाला है। आप कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं एक्चुअल में महिंद्रा के इलेक्ट्रिक कार के लिए, ये आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और दोस्तों अगली खबर आ रही रॉयल इनफील्ड की तरफ से। तो रॉयल इनफील्ड की जो स्क्रैम 411 आने वाली है, जो कि हिमालयन का एक लाइटर वर्जन आप इसको बोल सकते हैं, इसका पूरा का पूरा ब्रोचर आप बोल सकते हैं कि लीक हो गया है। अगर लीक ब्रोचर की माने मतलब इसका एक पूरा टेम्पलेट या पैम्पलेट जो भी आप बोले वो लीक हो गया है, जिसमें जो हाईलाइटेड फीचर डिटेल होती हैं वो सारी चीज़ें दिख रही हैं। रेट्रो स्टाइल हेडलाइट देखने को मिलने वाली है और जो रियर व्यू मिरर्स हैं वो भी राउंडेड रेट्रो स्टाइल ही देखने को मिल रहे हैं। बाकी ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो ये स्क्रैम 411 है ये हिमालयन से थोड़ी सी सस्ती होने वाली है। और दोस्तों इसी के साथ आज की हमारी Auto news खत्म होती इधर ही। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक कर दीजिए, साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और लास्ट तक देख लीजिए। Thank you. फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में।